नमस्कार दोस्तों, स्वागत है फिर से एक नई वीडियो में। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं पैन कार्ड में करेक्शन कैसे कर सकते हैं, नेम चेंज करना है दोस्तों या फिर कोई अदर करेक्शन करनी है तो वो कैसे कर सकते हैं अपने C S C U T I portal से। दोस्तों यूटीआई ने अपना पोर्टल है जो करेक्शन वाला वो चेंज कर दिया है, पहले की तरह अब नहीं अप्लाई होता फॉर्म। तो दोस्तों वीडियो को कंप्लीट वॉच करिएगा। तो दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और साथ में बेल आइकन दबा लेना। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं वीडियो। सबसे पहले दोस्तों आपको अपने यूटीआई पोर्टल को लॉगिन कर लेना है अपनी सीएससी आईडी से। उसके बाद दोस्तों आपको अप्लाई करेक्शन का ऑप्शन पे आना है और उसके बाद दोस्तों जो फर्स्ट वाला ऑप्शन है request for change correction data, उस पर हमने क्लिक करना है। जैसे दोस्तों उस पर क्लिक करेंगे तो एक नई टैब ओपन हो जाती है। नई टैब ओपन होने के बाद दोस्तों कुछ इंस्ट्रक्शन आ जाती हैं हमारे सामने, इसको हमने ओके करना है। उसके बाद दोस्तों आपको फिजिकल मोड में ही इसे ओके रहने देना है और यहाँ पे दोस्तों आपको परमानेंट अकाउंट नंबर में अपना पैन कार्ड नंबर एंटर करना है जिसमें करेक्शन करनी है। एक बार पैन कार्ड एंटर करने के बाद आपको री एंटर फिर पैन कार्ड नंबर डालना है। दोबारा फिर पैन कार्ड नंबर डाल के हमने ओके पे क्लिक कर देना है। आपका पैन कार्ड जो नंबर होगा वेरीफाई हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको बोथ फिजिकल पैन और ई पैन पे क्लिक करके सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपको एक रेफरेंस नंबर मिल जाता है, आप इसे कॉपी करके भी नोट डाउन करके रख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आता है फुल नेम, तो मैंने नेम में करेक्शन करनी है, फुल नेम के जो टिक बॉक्स पर उस पर टिक करेंगे। उसके बाद दोस्तों आपको श्री या श्रीमती जो भी आपने कोड यहाँ पे सेलेक्ट करना होगा। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे लास्ट नेम लिखना है और उसके बाद आपको फर्स्ट नेम लिखना है। जो भी आपने करेक्शन करनी है दोस्तों, मान लीजिए आपके फर्स्ट नेम लिखा हुआ है लास्ट नहीं है, तो आपको लास्ट नेम एंटर करना है फिर फर्स्ट नेम एंटर करना है। आपको जो राइट नेम है वो राइट नेम अभी डालना है जो करेक्शन करनी है। तो करेक्शन करनी है इसलिए मैंने फुल नेम के आगे जो टिक बॉक्स है वहाँ पे टिक कर दिया है क्योंकि मैंने इसमें करेक्शन करनी है। मान लीजिए दोस्तों आपने चेक करना है कि आपके पैन कार्ड में पहले क्या नेम था, तो आपको व्यू फ्रॉम आईटीडी पे क्लिक करना है और आप देख सकते हैं इसमें आपका जो पैन कार्ड में फ़िलहाल जो नेम होगा वो आपको यहाँ पे दिख जाएगा। जैसे लास्ट नेम है और इसमें फर्स्ट नेम नहीं है, तो मेरे को अभी करेक्शन करना है, लास्ट नेम और फर्स्ट नेम दोनों ऐड करने हैं। इस प्रकार दोस्तों आप देख भी सकते हैं आपका पहले क्या नेम था और अभी करेक्शन में अभी आपने क्या करना है। उसके बाद दोस्तों आता है ऑप्शन फादर नेम का, तो आपको फादर नेम, लास्ट नेम और फर्स्ट नेम डालना है। अगर मान लो दोस्तों आपको इसमें भी करेक्शन करनी है तो आपको फादर नेम के आगे जो टिक बॉक्स है वहाँ पे क्लिक कर देना है, लेकिन मेरे को इसमें नहीं करनी तो मैं यहाँ पे टिक नहीं करूँगा। और उसके बाद दोस्तों आता है यहाँ select parents name on the card, तो यहाँ पर आपको फादर नेम कर देना है। उसके बाद दोस्तों डेट ऑफ बर्थ आती है, तो आपको डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे सिलेक्ट कर देनी है। मान लीजिए दोस्तों आपने डेट ऑफ बर्थ में भी करेक्शन करनी है तो आपको डेट ऑफ बर्थ के जो आगे टिक बॉक्स है वहाँ पे टिक कर देना है। ठीक है दोस्तों। उसके बाद दोस्तों आता है यहाँ पे जेंडर, आपको अपने कोड यहाँ पे जेंडर सेलेक्ट कर लेना है, मेल फीमेल।
और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे स्टेट सेलेक्ट करना है अपना। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आधार कार्ड का नंबर डालना है। एक बार आधार कार्ड नंबर एंटर करने के बाद दोस्तों आपको फिर से एक बार फिर आधार कार्ड नंबर एंटर करना है और उसके बाद ओके पे क्लिक कर देना है। और उसके बाद दोस्तों आपका जो आधार कार्ड में नेम है आपको वो नेम यहाँ पे टाइप कर देना है और उसके बाद दोस्तों आपको नेक्स्ट स्टेप पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों हमारे सामने डॉक्यूमेंट्स की डिटेल आ जाती है। दोस्तों इसमें आइडेंटिटी प्रूफ में, एड्रेस प्रूफ में और डेट ऑफ बर्थ प्रूफ में आधार कार्ड ही ऑटोमेटिक चूज रहेगा, तो वही हमें यहाँ पे रहने देनी है। और उसके बाद दोस्तों आपको पेन प्रूफ में आपने अकॉर्डिंग यहाँ पे पेन का जो प्रूफ है वो सिलेक्ट करना होगा। सबसे पहले दोस्तों हमें यहाँ पे एक दो ऑप्शन और देखने को मिलते हैं, जो है करेक्शन नेम के और चेंज नेम के। तो मान लीजिए दोस्तों आपका जो नेम है उसमें कोई करेक्शन है तो आप करेक्शन पे क्लिक करेंगे। अगर दोस्तों आपका टोटली ही name Change है तो आप चेंज नेम पे क्लिक करेंगे। और दोस्तों अगर आप चेंज नेम पे क्लिक करेंगे तो आपको जो यहाँ पे अदर प्रूफ देना होगा जो नेम का, वो आपको यहाँ पे अपने कोडिंग सेलेक्ट करना होगा। मान लीजिए आप सर्टिफिकेट भी अपलोड कर सकते हैं जो गैजेटेड ऑफिसर से साइन किया हो। इसमें दोस्तों आप मैरिज सर्टिफिकेट अपलोड कर सकते हैं, इसमें आप पासपोर्ट अपलोड कर सकते हैं। आपको दोस्तों अपने कोड यहाँ पे सिलेक्ट करना होगा। उसके बाद दोस्तों अगर आपने सिर्फ करेक्शन इन नेम में करना है तो आपको करेक्शन इन नेम में क्लिक करना होगा और आपको यहाँ पे सिर्फ अपना आधार कार्ड ही अपलोड करना होगा। और उसके बाद दोस्तों आते हैं पेन प्रूफ में, तो आपको यहाँ पे पेन, पेन प्रूफ में पेन का की कॉपी है तो वो लगानी होगी। अगर दोस्तों आपके पास पेन का अलॉटमेंट लेटर है तो आपको वो चूज़ करना होगा। और उसके बाद दोस्तों आपको सिंपली मेक पेमेंट पे क्लिक करना होगा। मेक पेमेंट पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको अपने सीएससी वैलेट से पेमेंट करनी होगी। पहले दोस्तों आपको यहाँ पे अपना पासवर्ड एंटर करना होगा सीएससी का, और उसके बाद दोस्तों आपको वैलिडेट करना होगा, और उसके बाद दोस्तों आपको अपना जो वैलेट का पिन है वो एंटर करना होगा। उसके बाद दोस्तों आपकी जो पेमेंट है वो सक्सेसफुल पे हो जाएगी। और पेमेंट सक्सेसफुल पे होने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाता है जिसमें आपका आधार वेरीफाई हो जाता है। उसके बाद दोस्तों हमारे सामने ऑप्शन आता है एड्रेस प्रूफ का। तो दोस्तों इसमें हमने रेजिडेंट सेलेक्ट करना है और आपको ये दोस्तों पूरा एड्रेस है जो फिल करना होगा। जो दोस्तों आपके आधार कार्ड में है वही एड्रेस आपको यहाँ पे फिल कर लेना है। अपना जो ब्लॉक है, अपना जो विलेज का नेम है, अपना जो पोस्ट ऑफिस है और अपना जो सब डिवीज़न है, डिस्ट्रिक्ट और अपना स्टेट और पिन कोड आपको प्रॉपर यहाँ पे फिल कर लेना है अपने आधार कार्ड के अकॉर्डिंग। एड्रेस फिल करने के बाद दोस्तों हमें टेलीफोन का जो कोड है उसमें इंडिया सेलेक्ट करना है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर है वो एंटर कर देना है और अपनी मेल आईडी यहाँ पे डाल देनी है। ध्यान दीजिए दोस्तों इसमें मेल आईडी वही डालनी है, इसमें आपका जो पैन कार्ड है वही बन के आने वाला है। ई पेन जो आएगा आपका वो इसी जो मेल आईडी है इसी पे वो आएगा। उसके बाद दोस्तों आपको नेक्स्ट स्टेप पे क्लिक कर देना है।
उसके बाद दोस्तों इसमें हमारे सामने ऑप्शन आ जाते हैं फ़ोटो के और साइन के, ये आपको टिक ही रहने देना है, अपडेट हो जाएंगे। उसके बाद दोस्तों आपको पैन वन में आपका जो पैन कार्ड नंबर है वो एंटर कर देना है। उसके बाद दोस्तों नीचे ऑप्शन आता है वेरिफिकेशन का, तो आप जैसे ही आई वी में क्लिक करेंगे तो अपना नेम आ जाएगा। और उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे हिम सेल्फ और हेयर सेल्फ पे रहने देना है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे वन पे क्लिक कर देना है। और उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे अपना पैलेस का नेम लिखना है और जो आपकी जो डेट है आज की वो यहाँ पे डेट सेलेक्ट कर देनी है। और उसके बाद दोस्तों आपको सबमिट के ऑप्शन पे सिंपली कर, क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप सबमिट पे क्लिक करेंगे तो आपका जो पैन कार्ड है वो अप्लाई हो जाएगा, जो रिसिप्ट है वो आ जाएगी। उसके बाद दोस्तों हमें डॉक्यूमेंट अपलोड करने होंगे। तो दोस्तों डॉक्यूमेंट अपलोड करने के लिए हमें वापस उसी पोर्टल पे आ जाना है। उसके बाद दोस्तों इसी में करेक्शन में नीचे ऑप्शन देखने को मिल जाता है हमें अपलोड डॉक्यूमेंट का, इस पर हमने क्लिक करना है। जैसे दोस्तों इस पर क्लिक करेंगे तो हमारे सामने जितने भी डॉक्यूमेंट अपलोड करने वाले पेन रहते होंगे वो सभी हमारे को देखने को मिल जाएंगे। तो दोस्तों इसमें सिंपली हमने अपलोड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों अपलोड वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे इसमें दोस्तों हमें तीन ऑप्शन देखने को मिलेंगे। एक तो दोस्तों इसमें हमें फॉर्म अपलोड करना होगा, एक में दोस्तों फ़ोटो अपलोड करनी होगी और एक में दोस्तों आपको सिग्नेचर अपलोड करने होंगे। तो दोस्तों आपको फ़ोटो का साइन और जो साइन का जो साइज़ है वो आपको पहले से ही सेट करके रखना होगा। अगर दोस्तों आपको वो सेट करना नहीं आता तो मैंने अपने इसी चैनल पे पहले एक वीडियो बना रखी है पैन कार्ड की, उसमें मैंने कंप्लीट बताया हुआ है कि कैसे आपको साइन सेट करने हैं। अगर दोस्तों आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखी तो वीडियो देख लेना जाके। डॉक्यूमेंट अपलोड होने के बाद दोस्तों आपका जो फॉर्म है वो सक्सेसफुली अप्लाई हो चुका है। दोस्तों कैसी लगी जानकारी कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। अगर दोस्तों वीडियो हेल्पफुल लगी तो वीडियो को लाइक कर देना। अगर दोस्तों आप हमारे चैनल में पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना, साथ में बेल आइकन दबा लेना। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में जल्द ही, तब तक के लिए नमस्कार।